जब से वो आरजेडी के प्रदेश अध्यक्ष बनाए गए, उस दिन से कुछ न कुछ उनके खिलाफ में वाणी में कटुता आई। ते, Tej Pratap Yadav जी के द्वारा कभी कभी उनके उनके संबंध में बोला गया कि ये तानाशाह हैं, डिक्टेटर हैं, हिटलर हैं।
हिटलर है।
भविष्य में ये राजनीति में ऐसा होना चाहिए कि मृदुभाषी होना चाहिए उन लोगों को, इसलिए हमारी सलाह है।
नमस्कार, आप देख रहे हैं Live Cities, मैं हूं आपके साथ सौरभ राज। आरजेडी के प्रदेश अध्यक्ष जगदानंद सिंह पिछले कई दिनों से Tej Pratap Yadav से नाराज चल रहे हैं। नाराजगी इस कदर बढ़ गई है कि 15 अगस्त के दिन तक वो झंडोत्तोलन के समय पार्टी दफ्तर तक नहीं आए। आपको बता दें कि पिछले दिनों Tej Pratap Yadav ने जगदानंद सिंह को हिटलर तक कहा था, उसके बाद से काफ़ी ज़्यादा नाराज हो गए हैं। समय समय पे Tej Pratap Yadav Jagdanand Singh पे कटाक्ष करते नजर आते हैं। जगदानंद सिंह lalu yadav के काफ़ी करीबी माने जाते हैं, लेकिन Tej Pratap yadav और जगदानंद सिंह के बीच में जिस तरीके से खींचतान बढ़ गई है, पूरे पार्टी के अंदर कहीं ना कहीं एक तरह से बेचैनी है। पक्ष और विपक्ष दोनों इस घटनाक्रम के ऊपर बोल रही है कि आखिर क्यों Tej Pratap yadav Jagdanand Singh के साथ इस तरह का व्यवहार करते हैं। एनडीए के भी कई नेता इस पूरे घटनाक्रम के ऊपर बोल रहे हैं, अपना वक्तव्य दे रहे हैं, अपना बयान दे रहे हैं। केंद्र में मंत्री Pashupati Kumar Paras भी जगदानंद सिंह के पक्ष में बोला है। Pashupati Kumar Paras ने कहा है कि जगदानंद सिंह काफ़ी पुराने लीडर हैं, वरिष्ठ नेता हैं, साफ सुथरी छवि के ईमानदार नेता हैं, बिहार सरकार में कई बार मंत्री रह चुके हैं। उनके ऊपर Tej Pratap Yadav का इस तरह का बयान अमर्यादित है और राजनीति में इस तरह का बयान नहीं आना चाहिए। जिस तरीके से Tej Pratap yadav पिछले दिनों जगदानंद सिंह को हिटलर कहा, उसके बाद से उनके पार्टी के भी कई नेता अंदर खाने नाराज़ चल रहे हैं कि इस तरह का बयान Tej Pratap Yadav के तरफ से आना कह सकते हैं कि ये अच्छा नहीं है पार्टी के लिए और बिहार के लिए, राजनीति के लिए अच्छा नहीं है। पहले आप सुनिए कि Pashupati Kumar Paras क्या कुछ कह रहे हैं जगदानंद सिंह और Tej Pratap yadav के बीच में जो खींचतान हुई है उसके ऊपर।
देखिए, जगता बाबू बहुत ही पुराने नेता थे, हैं और एडमिनिस्ट्रेटिव ब्रेन के लोग हैं। बहुत ही ईमानदार नेता के रूप में उनकी मान्यता है बिहार में और बहुत दिन तक बिहार में वो बिहार सरकार के कैबिनेट मिनिस्टर रहे, सिंचाई मंत्री रहे और उन पर अभी तक कोई आरोप प्रत्यारोप नहीं लगा।
जब से वो आरजेडी के प्रदेश अध्यक्ष बनाए गए, उस दिन से कुछ न कुछ उनके खिलाफ में वाणी में कटुता आई। खिलाफ हम नहीं कहेंगे, वाणी में कटुता आई। और तेज तेज प्रताप यादव जी के द्वारा कभी कभी उनके उनके संबंध में बोला गया कि ये तानाशाह हैं, डिक्टेटर हैं, हिटलर हैं।
हिटलर है।
तो ये जो शब्द है, ये शब्द राजनीतिक दृष्टिकोण से आपत्तिजनक, ये बात तो नहीं होना चाहिए। वो उतने बड़े बुजुर्ग नेता हैं, अच्छे नेता हैं, एडमिनिस्ट्रेटिव ब्रेन के आदमी हैं, इसलिए भविष्य में ये राजनीति में ऐसा होना चाहिए कि मृदुभाषी होना चाहिए उन लोगों को। इसलिए हमारी सलाह है कि भविष्य में इस तरह की घटनाएं नहीं घटे और जगता वो अच्छे लीडर्स हैं।
क्या आप लोग आमंत्रण देंगे जगदानंद सिंह को कि जिस तरीके से उन पार्टी में?
देखिए, ये तो भविष्य की बात है, वो बात मैं नहीं कहूँगा, लेकिन जो जो प्रश्न इन्होंने पूछा मैं उसका जवाब दिया।
तो आपने सुना कि Pashupati kumar paras साफ साफ कह रहे हैं कि राजनीति में मृदुभाषी होनी चाहिए, इस तरीके इसका वक्तव्य नहीं होना चाहिए किसी भी के नेता के द्वारा। और Tej Pratap Yadav के ओर से जिस तरह का कटुवाणी आई है वो सही नहीं है। जगदानंद सिंह के ऊपर इस तरह का बयान राजनीति में शोभा नहीं देती है। दिल्ली से सौरभ राज, Live Cities.